पूर्प के नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है जैसरमाँ आपका स्वागत है हमारी डूप चैनल में जोस्तों मेरे पास एक ऐपड है आइपैड नाइज दोज एक किस का मोडल तो दोस्तों कुस ताइम पहले मैं नियुक्ष टाइम चलाने के बाद मेड़क पांच-च्य मैने च चिवेन खराब गया तो पर आपने बेंगलोर में जो इनका में आफिस है जहां पर यहां पर यह फारी चीजें आपका आई-पैड वापस आगया है आपका जो रिप्लेस्मेंट था या फिर जो रिपैर थाव होको यह कंप्परी नहीं करेंगी क्योंकि आपने इसमें कुछ कुछ इंटरनल छीड़काने की है तो पहले तो मुझे समझे नहीं आया कि कोई वी आम आद्मी इसके अंदर कौंसी छीड़काने कर सकता है तो मैंने उनसे यह जी बोला कि आई तो पहली तो मुझे समझी नहीं आए कि मैंने क्या लोचा है मतलब कोई भी ऐसी चीज जो की फुली टेक्निकल डिवाइज है इसको कोई कैसे चिड़का नहीं कर सकता है तो उन्होंने मेरा आई-पैड वापिस कर दिया स्विस्टेटर वाले ने मुझे बलाया लेकिन मैं नहीं गया मैंने सीधा फिर क्या करा इसके लिए एक दू जगा इमेल किया कंपनी की मिलेड़ी निकलके वाँ इमेल किया और कंपनी के कर्ष्म केरे पर मैंने इंसे बात की क काफे दिनों तक बात चलती रही मतलब 8-10 दिन तक बात चलती रही कश्म केर वालों ने जो मेरा जो आई-पैड था इसके लिए जो कंप्लेंट थी उसको अपनी सीनर्स को बेजा और आगे तक मतलब एसकलेट कर दिया ऐसा ही इमेल भी मैंने कई लोगों को किया तो मेरे के इसको एसकलेट करने के बाद लगब 8-10 दिन तक यह सारी बाते चली थी सारी चीज़े चलती रही उसके बाद मेरे पास वहां से रेपलाई आया कि उन्हें कोई ऐसी चीज नहीं मिली जिससे वह साबित कर सके कि मैं जो आई-पैड है इसमें मैंने कोई छिडगानी की है फा एर्र वह साबित नहीं कर पताए तो उन्होंने अक्सेट किया की यहां फी ऐप में दिक्कत और हम इसको रिपेर करेंगे कि टो पहले अैसे के लिए अगली दिन फोन आया है कि इंपास रaksi हाइगा आपको रिपेर को होता दो थो फिर दुब करेंग बेंगलोर मंगाया फिर उन्होंने जो आइपेड था मेरा दूसरा उन्होंने वासे डिस्पेच किया और तीन दिन के बाद मुझे मेरा ये दूसरा आइपेड मिल गया अब जब भी आप रेप्लेस्मेंट का यूनिट लेते हैं तो उसकी जो अन्बॉक्सिंग होती हो कैसे हो क्या होती है आप है मार देख लिए जार बादया है है अब कि अस ने चाहिए को जो है श्री में वही वाला दिया आई रिपलेस करके दिया है तो दोस्तो आपने देखा एंबॉक्सिंग अच्छा दोस्तो जब मैं डिवाइस को वापस लेकर आ गया कि वहां पर शो कर रहा हुआ क्योंकि अपने अपने इसक को इसको इसको इस्ते महीने इसको इन्दर है दो एसी थी जिनको मैंने इसके साथ में टैज किया आपको दो दिखाता हूं इसमें कि एक इच्वाइज तो मिरा या मैं ब्लुटूथ कीवर्ड उसके किया कुछ टाइम तो पूझ किया और यह माउस भी था डूटूथ वाला कैसा जो यह माउस को भी मैंने इस्तमाल किया तो दोस्तो कही ना कहीं मैंने अभ्जर्व किया कि हो सकता है यह دोनों चीजे है एपल की नहीं थे अपनी क्योंकि एपल यह कहता है कि आपको भी device करते हो उनकी तो उसके साथ में ज्र ATM करते हो भी उनकी आपको यूज़ करनी है ठीक है लेकिन हम जो evis कर रहे हैं जो bluetooth development यूज कर रहा था थी और ये ब्रांडेट लेकिन हो सकता है कि ان को यूज करने कि वज़ाए से कोई technical error उनके सिस्टम में शो कर रहा हूं तो दोस्तों मेरा यह कहना है आप लोगों से कि पहली बात तो यह कि अगर आपको चीज ले रहे हो चाहाँ बहुत कर लिया आपको उसके लिए करना है कि हाँ मैं गलत नहीं हो गलत आप है आपका जो मेनफेक्ट्र डिफेक्ट है वो है उसके वज़े से इसमें प्रॉल्म आई है दूसरा आप कोई भी डिवाई यूज करते हैं इस्पेशली फॉर एपल एपल की नहीं कहला है एंड्रोड के लिए में बात ही नहीं कर रह है बाहर की चीज़ें मतलब जैसे कि और भी अधर अधर ब्रांड माऊस या कीबोर्ड आप यूज करते हैं तो कुछ ऐसा यूज करें जो कि जिससे की कोई प्रॉब्लम आपके डिवाई में ना है और हो सके यूज ही ना करें तो ज्यादा अच्छा है अगर आपको यूज यूज करना तो फिर हाप बॉड्ल का की यूज करें अलंकि महंगा आ ता है हो लेकिन कहीं न कहीं अगर करने करेंगे तो कंपनी कहीं न कहीं आप के आपको जो क्लेम हैं आप जो वारंटी क pä्ते हो उसम्हां कर सकती है तो मेरा बस येunden को बताना है कि कोई भी चीज आप डूसरा बाहर से च्ट्रण रहे हो तो महीं करने और तिसारी चीज़ आप यूज करते ऊसके साथ में कई चीज़ dip कोशिश करें अपनी जो जाद अच्छा है और वैसे अगर हो जो स Chang'd करे ना करें तो जाद अच्छा है अ vest पढ़ेज़ों को फिर जैसे आपको जैसे मैं बागता रहा पंदरा बीच दिन व्यसे ही फिर आपको भी भागना पड़ेगा तो यह था मेरा आज का वीडियो यह आपको समझाना चाहता था कि कोई वैसी दिक्कत आती तो आप इस तरीके से कर सकते हैं आप ईमेल करके आप को शेर बे कर सकते हैं तरने बाद